Raibareli salon कोतवाली में तैनात उपनिरीक्षक प्रेम प्रकाश ने पूरे सिस्टम में फैले भ्रष्टाचार और रहे जूनियर स्टाफों के उत्पीड़न का उजागर करते हुए थाना प्रभारी सलोन ब्रजेश राय समेत पुलिस अधीक्षक को भी सवालों के घेरे में खड़ा कर दिया। थाना प्रभारी ब्रजेश राय की बात करें तो भ्रष्टाचार में पूरी तरह संलिप्त हैं, जिसकी वजह है कि विधायक तक को भी घुटने टेकने पड़ रहे हैं और न्याय के लिए सत्ता पक्ष के विधायक भी जमीन पर बैठकर धरना दे रहे हैं। जमीन पर कब्जा दिलाने के नाम पर थानेदार जमकर वसूली कर रहे हैं। प्रॉपर्टी से इनका पुराना रिश्ता है। भ्रष्टाचार चरम पर है। आम जनमानस त्राही त्राही कर रहा है। अधिकारियों के कान में जूं नहीं रेंग रही। आखिर क्या कारण है भ्रष्टाचार को कितना बढ़ावा दिया जा रहा है? आम जनमानस न्याय की गुहार कहां लगाए जब खुद ही थाने को नहीं संभाल पा रहे थाना अध्यक्ष ब्रजेश राय, तो आम जनता क्या न्याय की उम्मीद करेगी? आज मीडिया के सामने एसपी ऑफिस में Salvanthana प्रभारी ब्रजेश राय की करतूतों की पोल खोलता उपनिरीक्षक ओम प्रकाश जी का कहना है कि पूरा थाना भ्रष्टाचार में लिप्त है। मैं बीमार चल रहा हूँ, मुझे छुट्टी नहीं मिल रही तो मजबूरन मुझे इस्तीफा देना पड़ा। तो मेरे कमरों सीओ अमित सिंह और थाना प्रभारी सलून ब्रजेश राय गए और अपने हाथों से छुट्टी मंजूर की और मेरी रवानगी कर दी। इससे साफ जाहिर होता है कि सलून कोतवाली भ्रष्टाचार की काली करतूतों में सबसे अव्वल है। अमित पटेल की रिपोर्ट।
तो मेरा इलाज नहीं कराए, कहे 108 कॉल कर लो। तो हमने श्रीमान पुलिस अधीक्षक महोदय को बताया कि साहब मेरा इलाज तो कराइए। तो जब ये पुलिस अधीक्षक भी इलाज नहीं कराए तो मेरी पत्नी फोन करके कही कि कुत्तों से लुटवा रहे हो ये सब जो है, अब क्या करना चाहते हो? ठीक है, अब आप बताइए, ये मेरी पत्नी है, क्या क्या अत्याचार
अरे बोलते रहिए आप।
बोलते रहिए आप।
ब्रजेश राय का कैसा व्यवहार रहता है वहाँ के प्रति
सलोन थाने
जी? और कर्मचारियों के प्रति भी फोन से पूछ लिया जाए। एक सिपाही छुट्टी लेने गया था, उसकी पत्नी की तबीयत खराब थी, तो ब्रजेश राय उस सिपाही से कहे कि हम महिला कांस्टेबल आपके घर में भेज देंगे। ये तो अत्याचार कर रहे अधिकारी।
नहीं, यह नहीं बताओ कि दवा नहीं ले रहा है और 10 दिन की छुट्टी ऐसे मोबाइल स्विच ऑफ करके घर भेज दिए।
हाँ, तो आप बताओ। हाँ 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 हाँ, जब हम इस्तीफा दे दिए इनके उत्पीड़न से, तो तुरंत सीओ सलवन अमित सिंह और इंस्पेक्टर सलोन ये मेरे कमरे पर गए और अपने हाथ छुट्टी लिखे और जो है वहां से मुझे रवाना कर दिए। मेरे हाथ की वो छुट्टी भी नहीं लिखी। ठीक है जी।
तस्करी वाला मामला क्या? तस्करी वाला मामला क्या था?
तस्करी वाले मामले में हम आज तक नहीं कभी हम कोई मतलब नहीं रखते थे, लेकिन जब इतना अत्याचार मेरे साथ हुआ तो कौन नहीं जानता अंतर्राष्ट्रीय तस्करी वहाँ होती।
एक बार आपने एक कोई पत्र लिखा था
जी, पत्र लिखे थे, मेरे पास मौजूद है सब कुछ।
और उस पत्र को उसके बाद में आपने सफाई दिया कि मेरा लिखा नहीं।
नहीं नहीं, ऐसा नहीं है, हमने तुरंत उस पर जो है कहा था, आप मीडिया सेल गलत बताया था, मीडिया सेल गलत बताया
रायबरेली पुलिस मीडिया ने मीडिया सेल में डाला था।
नहीं, उस पर कहा गया था कि
था।
क्या दबाव था उसमें, क्या दबाव था आपके ऊपर?
आपके द्वारा नहीं था, कोई दबाव था?
है सीओ सलमान साहब गए, कहे ठाकुर हैं, जय हिंद सर जी।
और आप जो है इसे वापस ले लीजिए और 10 दिन की।